स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में और आज हम पढ़ने वाले हैं मर्चिंट ओफ वेनाई से एक टू सीन टू ये दिरिश्य कहां का है बेलमॉंट का है अरूम इन पोर्शियाज हाउस एक कमरा पोर्शिया के घर का इंडर पोर्शिया और नेरिसा प्रवे प्रात मतलब कसम से कह रिये कसम खा कर कहती हूं नेरिसा मेरा ये जो शरीर है या फिर जो मैं हूं मैं इस विशाल संसार से तंग आ चुकी हूं नेरिसा, you would be sweet madam if your miseries were in the same abundance as your good fortunes are मा लेकिन जैसा सुख और आराम है आपको और उतनी ही यदी कमिया है आपके पास तो परिशानी की बात तो होगी ही and yet for art I see there are sick that so feed with too much as they that starve with nothing दुनिया में ऐसे लोग हैं जिनके पास जरूरत से जादा है फिर भी वह उनकी तरह रोते रहते हैं जिनके पास कुछ भी नहीं है it is no mean happiness therefore to be seated in the mean मतलब इसलिए यानि की कह रहा है कि इसलिए मध्यमवार्ग स्रेष्ट है जिसके पास अधिग है superfluity comes sooner by white hairs but competency lives longer तो जिसके पास बहुत जादा है जिसके पास वह जल्दी बुड़ा हो जाता है मगर संतोस करने वाला व्यक्ति लंबे समय तक जीवन जीता है यहाँ पर जो line है कह रहा है कि yet for मैं देखती हूँ कि वो कैसे हैं वो जो लोग ठूस ठूस कर खाते हैं वो वैसे ही बीमार होते हैं और कैसे रोते हैं बीमार होते हैं जितना कि वे लोग उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं होता ऐसे इस तरीके से जैसे कि कुछ खाने के लिए नहीं होता तो यहाँ कहने का मतलब यही है कि बहुत सारे ऐसे लोगों को उसने देखा है कि जरूरत से ज़्यादा है तो भी वो रोते रहते हैं ऐसे व्यक्ति की तरह जैसे कि उनके पास कुछ हो ही ना नेक्स्ट पोर्शिया कहती है गुट सेंटेंस एंड वेल प्रोनाउंस काफी सिंपल सेंटेंस है अच्छे वाक्य हैं और इन्हें तो अच्छे ढंक से तुमने कहा भी नेरिसा फिर कहती है यह ज्यादा बहतर होंगे किस से कहरी है नेरिसा पोर्शिया से अगर इनका अनुसरण किया जाए यानी इनहें अपनी अमली जिंदगी में लाया जाए यानी मद्यम वार्ग का रास्ता अपनाया जाए संतो जनत जीवन जिया जाए पोर्चिया कहती है कितना अच्छा तंज कह रही है यदि उन बातों पर जिसके बारे में हम कहते हैं उसको अगर हम लोग अमल किया जाए तो कितना क्या होता जो चैपल्स है यानि छोटे प्राथना गर है वो बड़े चर्चेज में बदल बन गए होते और गरीबों की जोपड़ियां महलों में बदल गई होती यानि जो बाते तुम कह रही हो उस पर अगर अमल होता इट इस अ गुट डिवाइन तफॉलोस इस ओन इंस्ट्रक्शन एन आई एजियर टीच ट्वेंटी देट वेर गुट तो बी ड़न देन बी वन अफ दे ट्वेंटी तो फॉलो माइन ओन टीचिंग कीवल एक अच्छा स्रेश्ट व्यक्ती ही अपनी शिक्छाओं पर अमल कर सकता है मेरे लिए बीस लोगों को या भासर दे सकना आसान है कि क्या किया जाना चाहिए बजा इसके कि मैं खुद इन बीस लोगों में से एक हो जाऊ जो मेरी खुद की उस सीख पर अमल करेंगे कितने मुश्किल बात होती है न अमल करना प्रावचन देना कितना आसान होता है दे ब्रेन में डिवाइज लॉज फॉर दे ब्लड बट अ हॉट टेमपल लीप्स ओवर अ कोल डिक्री सचा हेर इस मैडनेस दयुद तो कीप तो स्किप ओवर दमेश अव गुड काउंसल काउंसल दे क्रिपल दिमाग जो है मानव सुभाव के लिए नियम कानून बना सकता है ब्रेन में डिवाइज नियम कानून बना सकता है किसके लिए इनसान के लिए लेकिन जब दिमाग गर्म होता है ठीक है उस समय वे ठंडे नियम कानून काम नहीं करते हैं ठीक है जैसे कि जवाल लोग क्या हो जाते हैं पागल खरगोष की भाती होते हैं जो अच्छी सला जो की आपाहिज आदमी के जाल की तरह होती है उसको उचल कर पार कर जाते हैं ठीक है क्या कर जाते हैं पार कर जाते हैं But this reasoning is not in the fashion to choose my husband ठीक है लेकिन ये तरह के तर्क मेरा कोई मदद नहीं करने वाले हैं मुझे अपने husband को चुनने में पती को चुनने में इन सब बातों से मुझे कोई भी मदद नहीं मिलने वाली Oh me, the world choose may neither choose whom I would nor refuse whom I dislike So is the will of a living daughter curbed by the will of a dead father बिल्कुल poem की तरह ये line है क्या कह रही है बेचारी? ओ, मेरे लिए ये शब्द चुनना, word choose चुनना कितना आजीब है, मैं उसे नहीं चुन सकती जिसे मैं पसंद कर सकती हूँ अना ही मैं उसे इनकार कर सकती हूँ जिसे मैं नापसंद कर सकती हूँ मैं एक ऐसी जिंदा पुतरी हूँ ज़ो अपने मरे हुए पिता की इक्छा से नियंतिरित हो रही है बादित है, कब्ड है नियंतिरित हो रही है it is not hard नेरिसा क्या या निर्दैता नहीं है ये किसे कह रही है वो सवाल पूछ रही है नेरिसा से क्या ये नेरिसा ये एक निर्दैता नहीं है that I cannot choose one nor refuse none कि मैं किसी को चिन नहीं सकती या फिर किसी को मना भी नहीं कर सकती नेरिसा कहती है your father was ever virtuous and holy man at their death have good inspiration therefore the lottery that he hath devised in these three chests of gold silver and lead ठीक है तीन है silver है gold है और lead है आपके पिता वर्चुस एक गुड़ी व्यक्ती थे और पवित्र लोगों को उनकी मृत्यु शहया पर अच्छे प्रेरणा दायक inspiration अतला प्रेरणा देने वाले विचार आते हैं सुझाव आते हैं इसलिए therefore आपको चुनने के लिए इस लोटरी जिनोंने उन्होंने सोने चांदी ठीक है और रांगे की इन तीन संदूकों के जरिए बनाया है वही जसे से चुनाव करना होगा whereof who chooses his meaning chooses you क्या कह रहा है कि जो कोई भी उन तीनों में से सही से हिसाब से चुनाव करेगा निसंदे रूप से वही होगा जो ना केवल will no doubt ना केवल never be chosen by any rightly but one who shall rightly love निसंदे रूप से वही होगा जो ना केवल उप्युक्त दावेदार होगा आपके लिए बलकि वास्टों में आपको प्यार करने वाला भी वही होगा but what warmth is there in your affection toward any of these princely suitors that are already come लेकिन मुझे ये बताईए नेरिशा कह रही है पोर्शिया से कि मुझे ये बताईए कि यहाँ पहले से आई हुए राजसी दावेदार princely राजसी और suitors दावेदार शादी के लिए जो रूची रखते हैं किसी के लिए क्या आपके हिरदय में कोई warmth है क्या कुछ कुछ होता है पोर्शिया कहती है I pray thee over name them तुम सूची के अनुसार एक के बाद उनका नाम लेती जाओ and as though name is them I will describe them और जैसे जैसे तुम नाम लेती रहोगी मैं एक एक का बतारती चलूँ जाओंगी according to my description और मेरे description के हिसाब से level at my affection यानि तुम नंदाजा लगा लेना कि मैं किसके बारे में कैसा महसूस करती हूँ यानि सबका नाम धीरे धीरे तुम लेती जो जो भी सूची में आई हुए हैं मेरे सेविवा करने के लिए नेरिसा कहती है first there is a napolitan pins कह रही है सबसे पहला नाम है एक नेपल्स के राजकुमार का पोर्श्या एई that's a call indeed for he does nothing but talk of his horse हाँ वास्तों में वह एक घोडे का बच्चा है क्या है ये घोडे का बच्चा है वो कुछ भी नहीं करता है सिर्फ घोडे के विशय में बात करता रहता है and he makes it great appropriation to his own good parts that it can show him himself तो यहाँ पे call नहीं called है indeed for he does nothing और वो इस बात को na great appropriation to his own part वो इस बात को बड़ा जो है न कि अच्छा मानता है काबिलियत समझता है खुद की कि वो घोडे की नाल खुद से लगा सकता है इस बात को वो काबिलियत समझता है अपनी तो इसने नोपोलियन के बारे में बता दिया फिर नेरे सा कहती है then is there the county palatine यानि उसके बाद count palatine का नाम है पोर्शिया इनके बारे में अब क्या कहती है he does nothing but from as who should say and you will not have me choose क्या कह रही है वह तो भाव दिखाने के सिवाए कुछ भी नहीं करता from यानि के बाव दिखाने के सिवाए कुछ भी नहीं करता जैसे कि वो कहना चाहता हो क्या कहना चाहते हो and you will not have me choose कि यदि तुम मुझे नहीं चाहती तो मुझे इसकी कोई परिवा नहीं है he hears merry tales and smiles not यहाँ पे merry tales का मतलब क्या है कहानिया तो वो सुनता है मजेदार मगर मुश्कुराता नहीं है I fear मुझे भय है he will prove the weeding philosopher when he grows old being so full of unmannerly sadness in his youth मुझे भय है कि यह तो अभी जवान है जवान होने पर जब वो इतना उदास और गंभीर है तब तो बुड़ा होने पर वो एक रोने वाला दार्शनिक बन जाएगा philosopher बन जाएगा एकदम बिल्कुल serious mood वाला I had rather be married to a death's head with a bone in his mouth than to either of this क्या कह रही है कह रही है कि इन दोनों में से किसी से शादी करने की तुल्ना में मैं एक खोपड़ी से शादी कर लूँगा कर लूँगी जिसके मुह में एक हड़ी हो God defend me from these two भगवान मेरी इन दोनों से रक्षा करे फिर नहिरुसा आगे बढ़ती है How say you by the French Lord Monsieur Le Bon कह रही है French Lord Simon Le Bon की बारे में आप क्या कहना चाहती है क्या विचार है आपके Porsche कहती है God made him and therefore let him pass for a man भगवान ने उसे बनाया है इसी लिए कि हम उसे आदमी कह सके In truth सच्चाई में I know it is a sin to be a mocker सच में मैं यह जानती हूं कि मजाक उडाना लोगों का तो जो है एक पाप है मजाक उडाने वाला तो यह पाप है कि कि लोगों का मजाक उडाया जाए But He Why he had a horse better than the Lepotons A better bad habit of running than the Count's Palatine उसका घोडा नेपल्स के राजकुमार से बहतर है और उसमें Count Palatine से जादा बहु दिखाने की बुरी आदत है इसके बारे में भी बात हुई थी न तो उसके पास जो है कि Count Palatine से भी जादा बुरी आदत है भौँ दिखाने की He is every man in no man वा हर एक से बहतर करने की इतनी कोशिश करता है If a throsal song He falls straight a capring He will fence with his own shadow कह जा रहा है कि तुम यह नहीं बता सकती की वह क्या है He is every man in no man मतलब तुम नहीं बता सकती की वह क्या है एक चिडिया के गाने पर वा नाचने लगता है If a throsal sing एक चिडिया अगर गाती है तो वो सीधा जहे कि नाचने लगता है और वा अपनी परचाई से भी घिरा बान देता है He will fence with his own shadow If I should marry him I should marry twenty husband यदि मैंने उस से शादी कर ली तो समझो मैंने बीस पतियों से शादी कर ली If he would despise me यदि तो क्योंकि वह ऐसा है मानो I would forgive him As if he love me to madness I shall never requite him यदि वह मेरा उपैच्छा करेगा तो मैं उसे माफ कर दूँगी क्योंकि यदि वह मुझे पागलपन की हद तक चाहेगा तो मैं कभी उसे प्यार वापस नहीं कर पाऊंगी I shall never requite him है ना अगर वो पागलपन तक मुझे चाहेगा तो आगे कह रही है नेरिशा वाट से यू दैन तो फाकन ब्रीज दे यंग बैरन आफ इंग्लेंड तो इंग्लेंड के यूवा जो बैरन है उनके बारे में तुम अरे उनके बारे में आप क्या कहना चाहती है नौकर है न तो अच्छे से कहेगी यह बैरन का मतलब होता है लौड यंग बैरन यहाँ पर कैपिटल हो आची तो बैरन का मतलब है लौड जो लौड है फाकन ब्रीज के इंग्लेंड के वो जो फाकन ब्रीज उनके बारे में क्या कहना चाहती है पोर्शिया तब कहती है यू नो उसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकती हूं उसे नहीं लेटिन भासा आती है न फ्रेंच आता है न इतलियन भासा आती है and you will come into the court and swear that I have a poor pennyworth in the English ठीक है और तुम तो जानती हो कि मेरी English कितनी कमजोर है in the court and I swear that I have a poor pennyworth in the English क्याने कि मेरी English काफी कमजोर है he is a proper man's picture वो देखने में बहुत सुन्दर है but alas दुख के साथ यहां कह रहे है लेकिन अफसोस who can converse with a dumb show कि यानि कि मूख भासा में कौन बात करता है यानि इशारे इशारों में how oddly he is suited कैसा उल्टा सिधा पहनावा है विचितर तरीके का पहनावा है उसका oddly मतलब विचितर तरीके का suited मतलब पहनावा है think he bought his doublet in Italy doublet की बात कह रहे हुए है मुझे लगता है कि उसने जो doublet है वो Italy से लिए यानि कसी हुई जो jacket है उसकी वो Italy से है his round hose round hose यानि पेट में बांदने वाला जो कप्ड़े का एक पट्टा है वो उसने फ्रांस से लिया हो his bonner in Germany bonner नहीं bonnet होना चाहिए bonnet bonnet मतलब खास किसमी की टोपी वो उसने जर्मनी से लिया हो and his behavior everywhere और बात करने का व्यावार उसने हर कहीं से लिया हुआ हो नेरी साफिर आगे बढ़ती है कहती है what think you of this Scottish lord his neighbor उसके पडोसी Scottish lord के बारे में आप क्या सोचती है तो Portiais के बारे में बताती है that he had a neighborly charity in him यही क्यों उपने पडोसीों के लिए उसके मन में दया भाव है for he borrowed a box of the ear of the English man क्योंकि उसने उस अंग्रेज के धूसे को अपनी कनपटी पर खाया and sore he would pay him again और क्या कह रहा है और उसे वापस मारे बगर कैसम खाते हुए केवल यह कहा कि जब कभी वह समर्थवान होगा ताकतवर होगा तो वह उसका उधार घूसा चुकता कर देगा ठीक है तो यह इसमें उसका दिखा रही है कि कैसा उसके अंदर दया भाव है when he was able जब वह ताकतवर हो जाएगा तो एक घूसा उसको वापस कर देगा जो उसने मारा है I think the Frenchman became his shorty and sealed under for another क्या कह रही है मैं सोचती हूँ कि French उसकी जमानत के लिए खड़ा हो गया था जिसने यह कहा था कि अगर वह कर जाद ही चुका पाएगा तो वह उसकी और से उसे चुका आएगा यानि वह खुद उसे घूसा मार देगा तो यह French वाला इसके लिए खड़ा हो गया था Next है कि नेरिसा आगे बढ़के एक और के बारे में कहती है How like you the young German the Duke of Saxony nephew Saxony के Duke के भतिजे you a German को आप कितना पसंद करती है यहाँ पर कितना पसंद करती है मतलब ऐसा ही कि आप कैसा पसंद करती है क्या सोचती है उसके बारे में Porsche कहती है Very widely in the morning when he is sober and most widely in the afternoon widely का मतलब क्या है बुरा लगता है very widely जब सुबा वा नशे में वा नशे में होता है तो घ्रिडित धंग से काफी बुरा लगता है और दोपहर में जब वा पईकर नशे में होता है तो वो और जादा बुरा दिखाई देता है गंदा लगता है when he is best he is at a little worse than a man and when he is worst he is little better than a beast जब वो अपनी सबसे अच्छी इस्तिती में होता है अपने best इस्तिती में होता है तो वो एक आदमी से कुछ बत्तर लगता है और जब वो अपनी सबसे खराब इस्तिती में होता है तो वो जो है एक जानवर से कुछ अच्छा लगता है एक जानवर से कुछ बहतर होता है आगे कह रही है and the worst fall that ever fell I hope I shall make shift to go without him और चाहे कितना भी बुरा से बुरा क्यों न हो मैं आशा करती हूँ कि उसके बिना अकेले ही आगे का रास्ता ढूंड कर चली जाओंगी नाशे में धुत्तोत होके कभी गुर जाएगा न तो बता चलेगा अकेले ही जानना भड़ेगा रास्ता ढूंड के नेरी साफिर आगे कहती है if he should offer to choose and choose the right casket you should refuse to perform your father's will if you should refuse to accept him अगर वह इस खेल को खेलने का प्रस्ताव रखे कि हां मैं प्रस्ताव रखता हूँ इस खेल को खेलने का और सहीत संदूक को casket यानि संदूक को चुले उस इस्तिती में तुम्हें अपने पिता की इक्षा का पालन करने से मना करना होगा यदि तुम उसे स्विकार करने से इंकार करती हो बई जिस तरह से पिता ने कह दिया है कि इसी तरीके से तुम्हारे पती का चुनाव होना है तो अगर तुम इंकार करती हो मतलब क्या कर रही हो तुम अपने पता के विल के खिलाफ जा रही हो ऐसा करना पड़ेगा तुमको पोर्शिया कहती है इसलिए सबसे बुरा घटित होने के खौफ की वज़े से मैं कह रही हो कि जाकर जो दारू है जो वाइन है उसको गलत संदूक के उपर रख दो गलत संदूक के उपर वाइट वाइन की बड़ी सी गिलास रख दो for if the devil be within and that temptation without I know he will choose it ताकि यदिवा शैतान जैसे ही अंदर आएगा तो वाइन को देख के प्रलोभित हो जाएगा लालच आज आएगा और लालच के बगएर रह नहीं पाएगा तो वो क्या करेगा गलत संदूक को चूज कर लेगा I will do anything नेरिसा I will be married to a sponge मैं सब कुछ करने को तयार हूँ लेकिन उस प्रचंड शराबी से प्रचंड शराबी से तयार वो शादी के लिए मैं तयार नहीं हूँ मैं शादी नहीं करूंगी उससे नेरिसा कहती है You need not fear क्या कह रही है You need not fear Lady मालकिन इन लॉर्ड लोगों में से किसी से आपको शादी नहीं करनी होगी The having any of these lords They have acquainted me with their determinations या शादी करनी होगी या सोचकर आपको चिंतित नहीं होने है कि कोई जरूरत नहीं है उन सभी ने अपने इरादों से मुझे आउगत किरा दिया है Acquainted with detailed determination कि जो भी कुछ उनका इरादा है determination है उससे उन्होंने हमको परिचित करा दिया है Which is indeed to return their home और वो क्या है इरादा कि वो वापस अपने घरों को लौटना चाहते है And to trouble you with no more suit और दावेदारी करके वो आपको और परशान नहीं करना चाहते Unless you may be won by some other sort than your father's imposition Depending on the casket वो आपको परशान नहीं करना चाहते आपके पिदा के इस संदूक वाले परिक्षण से अलग किसी अन्य तरीके से जब तक कि आपको कोई जीत ना ले किसी और तरीके से कोई आपको पसंद ना कर ले तो वो सब के सब क्या करना चाहते हैं वो आपस जाना चाहते हैं परशिया कहती है कितनी अच्छी बात कह रही है कि यदि मुझे सिबला की तरह बुड़ी होकर जीना है तो मैं डाइना की तरह पवित्र मरूंगी यानि मुझे कोई नहीं चुएगा जब तक कि मेरे पिता दौरा बताएगा तरीके से मुझे जीत न लिया जाए I am glad this parcel of wovers are so reasonable मुझे खुशी है कि दावेदारों का या जो प्रस्ताव है बहुत reasonable है उचित है क्योंकि for there is not one among them but I doubt on his very absence and I pray God grant them a fire departure क्योंकि उन में से कोई भी अब वहां नहीं होगा लेकिन मुझे उनकी या अनुपस्थिती पसंद है ठीक है चले जाएं तो अच्छा है and I pray God यहां कह रहा है और मैं भगवान से उनकी सकुशल वापसी की दूआ करती हूँ कि वह सही तरीके से अपने घर को वापस चले जाएं नेरिशा कुछ याद दिला रही है क्या याद दिला रही है कि क्या आपको याद नहीं है जब आपके पिता जिवित थे अपके पिता के समय में तब एक वेनिवासी, वेनेशियन का मतलब वेनिस का रहने वाला वेनिवासी एक स्कॉलर, एक विद्वान, एक सोलजर, एक योध्धा मोल्टफिल्ट के मार्केस ड्यूक से नीची स्रडी का कुलिन व्यक्ति होता है उसके साथ वो आया था पोर्शिया कहती है, येस, येस, इट वोस बैसिनियो, हाँ, हाँ, मुझे याद है उस व्यक्ति का नाम क्या था, बैसिनियो था as I think, so was he, कॉल्डी सी नाम से उसे पुकारा जा रहा था नेरिशा कहती है, true madam he of all the men that ever my foolish eyes looked upon was the best deserving of your lady मुझे अच्छे, वो सच है madam मेरी foolish eyes मतलम ना समझ आखोंने अब तक जितने लोगों को भी देखा है all of the men, उन में से सबसे best जो deserve करता है एक खुबसूरत सी यूती को वो वही है, यानि कि उसी के साथ आप चक्कर चलाई मतलब यह कहना यहीं चारी है, इशारा इसका यहीं है कि वही best deserving है, वो आपको deserve करता है पोर्शया कहती है, I remember him well and I remember him worthy of thy praise मुझे वह अच्छी तरह से याद है और मेरी याददास्त बताती है कि वह तुम्हारी इस प्रशंसा के योग्य भी है अब यहाँ पे छूट गया है, यहाँ पे होता क्या है न यहाँ पे एक servant enter करता है enter a servant एक knocker का प्रवेश होता है how, now, what news ठीक है, कौन पोर्शया ही बोलेगी knocker के प्रवेश होने पर how, now, अभी कैसे, what news, क्या खबर है तो servant कहता है, the four strangers seek for you madam madam, चार परदेशी आपसे विदा लेने के लिए to take their leave and there is four runner come from a fifth, चार लोग आपसे विदा लेने के लिए आपका इंतजार कर रहे हैं और एक पांचवाँ व्यक्ती है जो कि अभी उसकी तरफ से come from a fifth, the prince of Morocco who bring word of the prince, his master will be there will be here tonight and one four runner आया हुआ है, four runner का मतलब होता है अग्रदूत आया हुआ है यानि कि किसी बाश्चा के आने से पहले कोई अग्रदूत होता है बताता है कि यहां बाश्चा आने वाले तो वैसे अग्रदूत आया हुआ है prince of Morocco की तरफ से चार विदा लेने के लिए आपका इंतजार कर रहे हैं आपसे मिलेंगे विदा ले लेंगे पांचवा एक अग्रदूत आया है प्रिंस अफ मरोको की तरफ से और जो इसने ये बात कही है कि उसके जो मास्टर है मालिक वो राजकुमार आज रात तक यहाँ पर पहुंचेंगे पोर्शिया कहती है कि यदि मैं उस पांचवे का स्वागत उतने ही खुश दिल से कर सकती हूँ जितने से मैं बाकी चारों से विदाई कर रही हूँ तो मुझे उससे मिलकर खुशी होती मतलब चारों कुछ जिससे विदा करने में खुशी हो रही है वैसे ही पांचवे से मिलने में हो I should be glad of his approach तो मुझे उसके आने में बहुत खुशी होती If he have the condition of a saint and the complexion of a devil यदि वा साधू के सभाव वाला होता और शैतान जैसा दिखता I have rather he should shrive me than wife me तो मैं उससे कहती कि मुझे अपनी पत्नी बनाने के वज़ाए मुझे माफ करे कुछ lines छूड़ गी थी यहां typing में Come Nerissa to servant, Sirra go before Whilst we shut the gates upon one wooer, another knocks at the door क्या कह रही है? Knocker से, चलो Nerissa, Sirra पहले तुम चलो, go before Knocker का नाम होगा Sirra, कह रही है? चलो Nerissa, आओ, फिर वो Knocker से कहती है कि Sirra, चलो पहले तुम चलो While we, पहले जैसे ही हम एक दावेदार के लिए वो और लुभाने वाला दावेदार उसके लिए जैसे ही एक दरवाजा बंद करते हैं वैसे ही दूसरा आकर दरवाजा खट-खट आने लगता है और यहाँ पे Scene 2 खत्म होता है आपका सबका प्रस्थान हो जाता है Thanks for watching, do subscribe and share my channel